सुप्रभाद बच्चों कैसे हैं आप सब उमीद है आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे तो पिशली क्लास में हमने इतानपूरा के पार्ट्स के बारे में पढ़ा था और हमने सारे पार्ट्स के बारे में पढ़ लिया उसके इमेज के साथ उसे समझ भी लिया और उसके description को भी हमने समझने की कोशिस की मुझे उमीद है कि आप लोगों को कोई कठिनाई नहीं हुई होगी उन टॉपिक्स पे तो चलिए आज हम एक नए टॉपिक के साथ मिल रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है इंडियन डान्स, क्लासिकल डान्स ठीक है? भारतिय अभी तख हमने सिंगिंग के बारे में बहुत बढ़ा, प्लेइंग के बारे में बहुत बढ़ा इंस्टुमेंट के बारे में पढ़ लिया अब हम एक नए फार्म के बारे में जानेंगे जो हमारा इंडियन क्लासिकल डान्स है ठीक है? कौन-कौन से famous प्रचलित है हिंदुस्तान में विभिन प्रकार के डांस फॉर्म है और किस एरिया का कौन सा डांस फॉर्म बहुत फेमिस है इसके बारे में हम पढ़ेंगे तो आज हम थोड़ा सा छोटा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं इंडियन क्लासिकल डांस के लिए कि नृत्य का इतिहास मानव इतिहास जितना ही पुराना है आप इसको सीधे शब्दों में समझें कि जितना हम मानवों का मनुष्य का इतिहास हिस्ट्री जितना ही पुराना है उतना ही पुराना आपका ये इंडियन डांस का भी हिस्ट्री है ठीक है इसका प्राचीमतम ग्रं रट भारतमुनी का ना्ट साफ्त्र नाट रखा संग्तकों भारतमुनी कि द्वारा लिखा गए आता आता है वह वेडों में भी मिलता है नुरत्य के बारे में जो समझायेगे वह मद्या पुराने वादों में इनकी जर्चाएं होती रही जिसे पता चलता है कि हमारा Indian जिन के बारे में चाहरी हूं कि आप जान लें तो पहला है कथक, मुझे उमीर है आप सभी बच्चों ने इन सारे फॉर्म्स के बारे में जाना होगा अभी हम फिलाल यह जान लेते हैं कि कौन-कौन से बहुत फेमस है पहला है कथक, दूसरा है भारत नाट्यम, तीसरा है कथकली, चौथा है मनिपूरी, पाचवा कुच्चिपूरी, छठा ओडिसी, सात्वा मोहिनी अप्टम ठीक है? तो यह साथ फॉर्म्स ऐसे हैं डान्स के जो बहुत ही फेमस है, इंडियन क्लासिकल डान्स फॉर्म है अब यह डान्स फॉर्म किस एरिया का कौन सा फेमस है और उसके क्या नियम है करने के और क्यों यह इतना इंपॉर्टेंट रहा है उसके हिस्ट्री के बारे में हम धीरे धीरे अगली क्लासिस में जानेंगे तब तक आप अपना खयाल रखें, धन्यवाद